ड्यू ने एक ऐसे समय में अपने सो वर्ष पूरे किये हैं जब देश अपनी आजहादी के 75 वर्ष पूरे होने पर अम्रित महुत्सों मना रहा है कोई भी देश हो उसकी युनिवर्सिटी उसके सिक्षन संस्थान उसकी उपलब्दियों के का सच्चा प्रतिमिम होते हैं ड्यू की भी इन सो वर्षों की यात्रा में कितने ही आइतियासिक पड़ावाये हैं इसमें कितने प्रफॉसर्स का कितने स्टूडेंट्स का और कितने ही दूसरे लोगों का जीवन जुड रहा है एक तरसे दिल्ली युनिवर्सिटी सिर्फ एक युनिवर्सिटी नहीं बलकि एक मुमेंट रही है इस युनिवर्सिटी ने हर मुमेंट को जीया है इस युनिवर्सिटी ने हर मुमेंट में जान भर दी है 22 आइतिहासिक अउसर पर युनिवर्सिटी के सभी प्रोफिसर्स और स्टाप को सभी स्टूडेंट्स और अलुमनाई को रजय से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों आज इस आयोजन के जरिये यहां नए और पुराने स्टूडेंट भी साथ मिल रहे हैं स्वाबायुक है कुछ सदावहार चर्चाएं भी होगी नौर्थ केंपस के लोगों के लिए कमला नगर हर्सन लाइन और मुखरजी नगर से जूड़ी आदे साथ केंपस वालों के लिए सत्य निकतन के किस्से आप चाहे जिस एर के पास आउट हो दो डियू वाले मिलकर इन पर कभी भी गंटों निकाल सकते हैं इस सब के बीच मैं मानता हूं डियू ने सो सालों में अगर अपने एहसासों को जिन्दा रखा है तो अपने मुल्यों को भी जिवन्त रखा है निष्ठा धृती सत्यम युनिवर्सिटी का इधे वाक्य अपने हर एक स्टूनेंट की जीवन में गाइडिंग लैंब की तरह है वाई वाई